असलाम लेकुम आज हम फिर लेकाई हैं एक और नई रेसिपी हांडी दमकबाब जो बहुत ही टेश्टी बनते हैं आप इस तरीके से बनाईए घर में सभी को पसंद आएंगे ये कैसे बनते हैं आईए बनाना सुरू करते हैं अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं क्या है इने भी कट कर लेंगे और इनी के साथ में प्याज भी हम ग्राइंड कर लेंगे सारा समान मिक्सी ग्राइंडर के अंदर डालेंगे और थोड़ा सा पाइं डालेंगे पेश तेयार कर लेंगे ये ग्रेवी के लिए रेडी हो गया है अब हम कीमे के लिए रेडी करेंगे ये बिल्कुल बारिक से चोप कर लेना है, जैसे चोपर से करते हैं, अब ये रेडी हो गया है, आधा किलो बफेलो के कीमा लिया है, इसके अंदर 15 ग्राम हमने चरबी मिक्स करा ली है, अगर इस तरह का बारिक चिकना होना चाहिए, कीमा अगर आप चरबी नहीं डालना चाहिए, तो तेल इसके अंदर एड़ करने, इसे बिल्कुल सोफ्ट अच्छे कबाब बनेंगे, तीन बड़ी चमच फुलवर के बेसन लेना है, अगर आपके पास नहीं है, तो चनी का पाउडर भी ले सकते हैं, और एक चोटी चमच कबाम मसाला लेना है, ये होमेड मसाला है, आप चोटी चमच लेंगे मिर्च, आप टेस्ट के कोडिंग कम जादा कर सकते हैं, वन फो टी स्पून हल्दी लेनी है, बहुत थोड़ी सी हल्दी लेंगे, ये सारे मसाले कीमे के अंदर एड़ कर लेंगे, और साथ में हमने जो हरा धनिया, हरी मिर्च और ये हमने चोप करी है, इसे हम डाल लेना है, अगर पानी आपको लगे से अंदर तो निचोड़ कर इसे तब इसके अंदर एड़ कर लें, अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, और नमक भी हम इसके अंदर साथ में ही एड़ कर लेंगे, मैंने दिखाया नहीं था, वन टी स्पून हम नमक दो बड़ी चम्मच फुल भरके अदर कलहसुन का पेज़्ट भी एड़ कर दिया है, अच्छे से मिक्स कर लिया है, वो मैं दिखाने ही पाई, अच्छे से मिक्स करने के बाद खूब अच्छी तरह से हाथों से हमने इसे मैस कर लेना है, और इस तरह से कबाब हम बना तरह से यसान blao को बैंखेड के इसाइडों देना है जब इनके अंदर अच्यास ह This और इनकी इने फ्राइड करेंगे गोल्डन जैंगा इतने द nämह वह निकाल लेंगे झाल के बाद और और कंड को इसाइड यह जब तरह से डाल आप देख सकते हैं बहुत ही बड़ी हसान के अंदर कलर आ गया है अब यह ओयल बच गया है इसे के अंदर हम ग्रेवी बनाएंगे आपको जादा लगे तो निकाल सकते हैं वैसे यह बिल्कुत सही है क्योंकि फ्राई होने के बाद थोड़ा सा कम भी हो गया है अब इसके अच्छा आएगा इसके अंदर मसाले याट करेंगे जाए जाएगा बड़ी चमच फूल भर के धनिया पोड़र लेना है और एक छोड़ी चमच कश्मीरी लाल मिर्च इस कलर बहुत अच्छा आएगा और आदा छोड़ी चमच लेंगे हल्दी एक छोड़ी चमच नमक लें जरूरत नहीं है इसके अंदर यह मसाला भून भी जाएगा अगर आपको लगए पानी डालने के जरूरत है तो एक दो चम्मज डाल भी सकते हैं अब इसका ऊपर आजएका इतनी देड़ी से अच्छे से भून लेना है अब इतने हम दो बड़ी चम्मज हमने मगज लिए हैं और दो बढ़ी चमच भी हम गोला लेंगे इनका हम पेश्ट बना लेंगे थोड़ा सा दूड़ढाल कर अब ये मसाला भ्हुन गया है इसके अंदर भी मग Ayas का पेश्ट कर लेंगे इससे ग्रेवी बहुत अच्छी हो जाएगी थोड़ा पानी डाल लेंगे इससे क Allison का कोलर भी चेण हो जाता है और इसका टेस्ट बी चेंज हो जाता है जब इसका और से बूदना है जब इसका ओए이면 सॉरा करके से फिलेवर इसका बढ़ जाता है अब कबाब 〜 अब मसारे मिनें के अपनार से 2-3 मिनट के लिए भूनेंगे अगर जरूरत लगे तो थोड़ा सा पानी एट कर ले इस मसाले को खुब दुबारा से हमें खुब अच्छी तरह से भून लेना है कबाब के अंदर इस मसाले का फ्रेवर अच्छे से आ जाएगा हलका सा कवर कर देना है अगर छीटे आए तो हम इसे पकाएंगे तो थोड़ा पानी भी कम होगा अब इसे हम एक बार पकन पड़ा देंगे जब पकन पड़ जाएगी गयास को स्लो करके 15-20 मिनट हम इने पकाना है और बीच में एक बार हम चला लेंगे बीच में हमने एक बार चला दिया है और बीच में हम इसके अंदर चार से पाच हारी मिर्च आड़ कर देंगे इस से फ्लेवर बहुत अच्छा हैगा और थोड़ा सा हरा दिनिया बीच में आड़ कर देंगे और हम बाद में आड़ करेंगे एक बार चला देंगे चलाने के बाद अब इसे हमें दुबारा कुक करना है दुबारा पकाना है गयास को स्लो करना है स्लो फिलेम पर 15-20 मुट जब पूरी हो जाएंगे उसके बाद गयास को बंद कर देना है ओल उपर आजाएगा इस तरह का आपको दिखाए देगा अब जो हमने हर दिनिया बचा लिया था थोड़ा सा उसे भी उपर से डाल लेना है और एक बार हलके से चला लेना है तो आप इसके अंदर ग्रेवी अपने हिसाब से रख सकते हैं मैंने इसके अंदर एक गिलास पानी एट किया था आप डेड़ गिलास पानी भी एट कर सकते हैं तो इसके रिए भी देख सकते हैं कैसी माशालला इसके अंदर ग्रेवी भी अच्छी है और कलर भी माशालला बहुत अच्छा आया है अब दिखाते हैं आपको निकाल कर यह कैसे हांडी दमकबाब बनकर तयार हूँ है एक प्लेट के अंदर हम निकाल कर दिखाएंगे और तोड़ कर दिखाएंगे आपको कोई डाउट हो तो हमें जरूर बताना अगली वीडियो में फिर मिलेंगे नीव रेसिपी के साथ इस तरह से आप डिस आउट कीजिए अगर पसंद आए तो एक बार जरूर बनाना अल्ला हाफीज